एकदम क्रिस्पी है ये नाश्ता, ये देखिए।
शर्त लगा के कहती हूँ कि आप इस नाश्ते को बार बार बनाओगे और खाओगे। तो ये नाश्ता बनाने के लिए मैंने आधा कप सूजी ली है, इसमें आधा कप दही डाल देंगे और इस सूजी और दही को मिला के रख देंगे कुछ देर के लिए ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। पानी वगैरह अभी कुछ नहीं डालना है, बस इन दोनों को मिला के रख देना है। तो इसे कवर करके रखेंगे ताकि सूजी ऊपर से नहीं सूखे। अब इसे साइड रखेंगे, बाकी का इंग्रेडिएंट्स ले लेंगे। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने वन फोर्थ कटोरी जितना मूंगफली लिया है। इन मूंगफली को हमें रोस्ट करना है, इसका छिलका निकलने लगे इतना रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं जलाना है। अब हमें क्या करना है, इन मूंगफली को साफ़ कर लेना है और ठंडी होती है उसके बाद साफ़ कर लेना है। मैंने चार ब्रेड लिए, इनके टुकड़े कर लिए। इन टुकड़ों को हम साइड रखेंगे और जो मूंगफली को हमने ठंडा करके साफ़ किया था उन्हें हल्का दरदरा कर लेंगे, ज़्यादा मोटे मोटे दाने नहीं रखेंगे, थोड़ा हल्का क्रश कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें टुकड़े कर दे रहे हैं मूंगफली के। अब जो हमने सूजी को भिगो के रखा था दही के साथ, उसमें हम ये क्रश किया हुआ मूंगफली डाल देंगे। उसके बाद हमें डालना है एक प्याज बारीक कटा हुआ, दो हरी मिर्च ले लेंगे बारीक कटी हुई, ताज़ा हरा धनिया ले लेंगे बारीक कटा हुआ। अब थोड़े से कड़ी पत्ते लेने हमें और उस पर डाल देंगे हम थोड़ा सा गरम मसाले का पाउडर, कच्चा जीरा डालेंगे थोड़ा सा। अब डाल देंगे थोड़ा सा आमचूर का पाउडर या फिर नींबू लिया जा सकता है, टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ले लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे, थोड़ा ज़्यादा ही लेना है अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ा सा मीठा सोडा ले लेंगे ताकि सूजी जो हमने डाली है वो अच्छी तरह से फूल जाए और एकदम क्रिस्पी सा नाश्ता बने। अब हमें डालना है इसके अंदर चार ब्रेड के टुकड़े। तो ये ब्रेड के टुकड़े डालने के बाद अच्छी तरह से पहले मिलाएंगे। यदि आपको ये थोड़ा सा सख्त सा लगता है तो सिर्फ दो चम्मच या फिर एक चम्मच पानी डाल के इस तरह का आटा हमें लगा देना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अब हाथों को साफ़ करके हमें क्या करना है, ये एक लोई तोड़नी है ऑयल लगा के। उसके बाद हमें इससे बनाने हैं मेदू वड़े। तो आज हमने बनाए हैं सूजी और ब्रेड के बहुत ही क्रिस्पी से मेदू वड़े। ये बहुत ही बढ़िया खाने में लगते हैं, टेस्टी, और बनाने में तो बहुत ही आसान है दोस्तों। आप ये रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इन मेदू वड़ों को हम सीधा ही इस तरह से तेल में उतार देंगे। तेल मीडियम गर्म है और गैस की फ्लेम को अभी मीडियम ही रखना है हमें। मीडियम आंच पे ही हमें इन्हें क्रिस्पी होने तक तल लेना है। यदि आपको बेसन खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो आप इस तरह से ब्रेड और सूजी के मेदू वड़े बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही यम्मी सा इसका टेस्ट है, बहुत ही बढ़िया से लगते हैं, बहुत ही हेल्दी है, ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगता है। तो ये देखिए इसका क्रिस्पनेस
एकदम क्रिस्पी है ये नाश्ता, ये देखिए।
खाने में ये टेस्टी रेसिपी आपको कैसी लगी चैनल को सब्सक्राइब कर बताएं। तब तक के लिए बाय बाय।